समुन्द्र बड़ा होकर भी अपनी सीमा में राता है और इनसान छोटा होकर भी अपनी सीमा भूल जाता है कुछ लोग ऐसे नहीं होते जो दिखाई देने की कोशिस करते हैं ऐसे लोगों से बचे और दूर रहने की कोशिस करें जिन्दगी जब तमासा बनाती है तो भीड में ताली बजाने वाले अपने ही होते हैं बात जब जरूरत की होती है तो जुबान सब की मीठी हो जाती है रंग छोड़ते कपड़े और रंग वदलते लोग कितने विब्रांडेट क्यों नहों दिल से उतर ही जाते हैं जहां खुद को साबित करना पड़े वहां समझ जाना तुम्हारी वहां कोई कदर नहीं सिमेन से भी एक सिख मिलती है जोडने के लिए नरम होना जरूरी है और जुड़े रहने के लिए सक्स होना जरूरी है सम्मान हमेशा समय और इस्तिती का होता है पर इनसान उसे अपना समझ लेता है रिष्टे और पतंग जितनी उचाई पर होते हैं काटने वालों की संख्या उतनी अधिक होती है बात सा गए तो रिष्टे रह गए और बात का गए तो रिष्टे ढगए रिष्टे उसी से रखो जो समय आने पर प्यार और सहयोग दिखाए आवकात नहीं जिन्दगी स्टेशन जैसी है जनाब मिलते बहुत है यहाँ पर वक्त के साथ सब चले जाते हैं जिन्दगी में हमेशा ऐसे लोगों को पसंद करो जिनका दिल चेहरे से ज़्यादा खुशूरत हो भरोसा सब पर कीजिए पर बहुत साथानी से क्योंकि कभी कभी खुद के दात भी जीव को काट लेते हैं लोगों को अपनी खाली जेब दिखा दो वो तुम्हें अपना असली चेहरा दिखा देंगे एसे ब्यक्ति को संभाल कर रखें जिसने आपको तीन भेट दी हो समय, साथ और समरपण दो चेहरे इंसान कभी नहीं भूलता, एक मुश्किल में साथ देने वाला और दूसरा मुश्किल में साथ छोड़ने वाला जो अपना ना हुआ उस पर कभी हक मत जताना और जो समझ ना सके उसे कभी अपना दुख मत बताना याद रखी अपमान का बदला लड़ाई करके नहीं, बलकि सामने वाले बेक्ति से ज़्यादा सफल होकर लिया जाता है मन खराब हो तो भी, सब्द खराब मत बोले, बाद में मन अच्छा हो सकता है, मगर सब्द नहीं हमारा मन वह सफेद कपड़ा है, जिसे जिस रंग में डुबो देंगे, उस पर वही रंग चड़ जाएगा इंसान कितना भी अमीर क्यों न हो जाए, तकलीब वेच नहीं सकता, और सुकुन खरीद नहीं सकता कभी कभी हम धागे बहुत कमजोर चुन लेते हैं, और पूरी उम्रगाठ वादने में ही गुजर जाती है किसी का दिल अगर साप ना हो तो उसका खुद सूरत चेहरा भी किसी काम का नहीं होता जिन्दगी बहुत छोटी है, इसलिए किसी के पिछे वक्त बरबात करने से बेहतर है अपने सपनों को पूरा करना अपनों का प्यार तो बहुत दूर की बात है, अपनों का साथ मिल जाय उतना ही बहुत है मुझे तो तोफे में अपनों का वक्त पसंद है, पर आजकल इतने महांगे तोफे देता कौन है गटिया लोगों की सबसे बड़ी पहचानिया है कि उन्हें आप जितनी ज़्यादा इजद दो गेवा आपको उतनी ही ज़्यादा तकलिते देंगे देर से बनो लेकिन कुछ बनो क्योंकि लोग वक्त के साथ खैरियत नहीं हैसियत कुछते हैं हम अपना वक्त बरबाद नहीं करते, जो हमें भूल गया हम भी उसे याद नहीं करते दुनिया की सबसे बुरी लट होती है, किसी इंसान की लट इस लट से दूर रहें नहीं तो अपना भविस बरबाद करवाने के लिए तयार रहें यह दुनिया एक ही पल में तुम्हें बरबाद कर देगी, मुहबबत हो भी जाय तो, मसहूर मत होना यारों जो कभी हमारी आखों में एक आसू भी नहीं देखा करता था, आज वही हमारी बहते आसू की वज़ा है मुझे आजकर उस पत्थर की तलास है, जो लोग अक्सर दिल पर रख कर किसी को भूल जाते हैं वक्त ने ना जाने क्योंकि जिन्दगी में जक्म दिये हैं, उन्हें समझते थे हम, अपना उन्होंनी हमें गम दे दिया वक्त कहां रुकता है, रुकते तो हम हैं, कभी किसी लम्मे में, कभी किसी सक्स में मुझे बुरा बनाने में हाथ है, कुछ अच्छे लोगों का वक्त हालात को बदलता है, और हालात इंसान को अच्छा इंसान तब बुरा बनने पर मजबूर हो जाता है, तो वह बहुत बुरा बन जाता है मुश्किल वक्त में अच्छे लोग, नसीब वालों को ही मिलते हैं मुर्क वेक्ति दूसरे को बरबाद करने की चाहत में, इतना अंधा हो जाता है तो उसको खुद के बरबाद होने का पता नहीं चलता है वक्त बदलता है जिन्दगी के साथ, और जिन्दगी बदलती है वक्त के साथ वक्त नहीं बदलता अपनों के साथ, वस अपने बदलते हैं वक्त के साथ वक्त बदल देता है जिन्दगी की सभी रंग, कोई चाह कर अपने लिए उदासी नहीं चुनता वक्त के जासे में कभी मत आना या मुझसे भी यही कहता था मैं तेरा हूँ वक्त एक ऐसा गुरू है जो इन्सान को जिन्दगी की सही कीमत बताता है वह बात कर रहे हैं कदर की जो खुद किसी की कदर नहीं करते हैं रिष्टों के भी एक अपनी उम्र होती है कुछ महीने तक चलते हैं कुछ जीते जी मर जाते हैं अगर सफर को पूरा नहीं कर सकते हो तो हमें उस सफर को शुरू नहीं करना चाहिए एक जिन्दगी चल एक नई शुरूआत करते हैं जो उमीद औरों से की थी वह अब खुद से करते हैं कुछ देने के लिए हैसियत नहीं नियत होनी चाहिए जुकना जरूर लेकिन सिर्फ उनके सामने जिनके दिल में आपको जुकता देखने की जिद ना हो जिन्दगी को सही जीने के लिए ज्यादा नहीं बस ऐसे दोस्त हो जो जेब का वजन देखकर न बदले बहुत अंदर तक जला देती है वह सिकाईते जो बया नहीं होती किसी की यादों से अगर जिन्दगी गुजर जाती तो कभी कोई किसी से मिलने की फर्याद ना करता ज्यादा बोज लेकर चलने वाले अक्सर तूट जाते हैं फिर चाहे अविमान का हो या सम्मान का मतलबी नहीं मैं मगर हाँ खुद को दूर कर लिया है उन लोगों से जिन्हें मेरी कदर नहीं थी आप किसी के लिए कितना भी कर लिजिए पर ओ याद वही रखेगा जो आप नहीं कर पाए ख्याल उनीक है आते हैं जिनसे दिल का रिष्टा होता है हर सक्स अपना हो जाए सवाल ही पैदा नहीं होता बुरा वक्त भी गुजर ही जाता है बस खुदा को हमारा सब्र आजमाना होता है बहुत तब्दिलियां चाहता था जमाना मुझ में जब से बदले हैं तब से कुछ और ही बुरे हो गए लैला अब नहीं थामती किसी बेरोजगार का हत मजनु को अगर इसक है तो कमाना सीखे इरादे इतने कमजोर नहीं होने चाहिए कि लोगों की बातों में आकर तूट जाए वे वज़ा कोई इलजाम लग जाए तो क्या किजिए फिर यू किजिए कि वा गुनाह कर लिजिए ये उम्र अगर दम है तो कर के दे इतनी सी खता बच्पन तो चीन लिया बच्पना चीन कर वता रब पर भरोसा उन परिंदों से सीखो जब वे साम को वापस घर लड़ते है तो उनकी चोच में कल के लिए एक दाना भी नहीं होता कोई नहीं समझता किसी की हलातों को अपने हो तो जजबाग और दूसरे के हो तो मजाग से ही लगते हैं यहां सब सभी को जानते हैं जनाब यहां कोई खुद को नहीं जानता बहुत दुख होता है या सोच कर कि हम सारा दिन उन्हें याद करते हैं जिने एक पल के लिए भी हमारी याद नहीं आती कोई रिजेक्ट कर दे तो उससे दूर नहीं होना है बलकि उसके सामने राकर कुछ ऐसा करना है आपको रिजेक्ट करके पस्ता हैं सब कुछ चाहने से हासिल हो जाए या मुम्किन नहीं जनाब यह जिन्दगी है पिता का घर नहीं उपवास कीजिए पर खाने का नहीं गंदी सोच गंदी नियत और गंदे विचारों का रिष्टा अक्सर वही कामयाब होता है जो दुनिया की नजरों से ज़्यादा अपने दिल के जज़बात की परवा करता है कदर कर लो उनकी जो तुमसे बिना मतलब की चाहत करते हैं दुनिया में ख्याल रखने वाले काम और तकलीब देने वाले ज़्यादा है हर एक चीज में खुबसूरती होती है लेकिन हर कोई उसे देख नहीं सकता सत्य का दर्वाजा इतना छोटा और तंग होता है उसमें दाखिल होने से पहले सर को जुकाना पड़ता है सच्चा रिष्टा एक अच्छी पुस्तक जैसा होता है कितने भी पूराने हो जाए फिर भी सब्द नहीं वदलते अकेले हो तो विचारों पर काबू रखो और सबके साथ हो तो जुबान पर काबू रखो दोड़ने दो खुले मैदानों में इन नन्य कदमों को साहब जिन्दगी बहुत तेज लगाती है बच्पन गुजर जाने के बाद सिर्फ सुकून ढूड़िये जरूरत तो कभी खत्म ही नहीं होगी सफर में मुसीवत आये तो हिम्मत बढ़ जाती है कोई राष्टा रोके तो जरूरत बढ़ जाती है अगर बिकने का इरादा हो तो कम हो जाते हैं दाम अक्सर ना बिकने की ठानली हो तो कीमत बढ़ जाती है लोग काते हैं जिन्दगी मिली है अपने हिसाब से जीने के लिए लेकिन वही लोग सुबा होते हैं किसी और के हिसाब से जीने चले जाते हैं दर्द तब होता है जब खुद को ठोकर लगती है वरना दूसरों को सिर्फ लगू ही नजर आता है जिन्दगी गुजर रही इंतिहानों के दोर से एक भरता नहीं और दूसरा आने के जीद करता है किसी तूसरा को डिला है चले होती है है